कॉंग्रिस का आरूप सांसद ने बांटे रुपई और शराब समर्थोकों किसा धरने पर बैठी रीती पाठक ने कॉंग्रिस प्रत्याशी को बताया शराब माफिया नमस्कार मैं कुशी और आप देख रहे हैं दख़बरदार न्यूज सीधी से भाशपा और कॉंग्रिस के प्रत्याशियों ने एक दूसरे पर गंभीर आरूप लगाए हैं दोनों ने एक दूसरे के किलाफ जम कर विरोध प्रदर्शन किया है गुरुबार नात करीब 11 बचे कॉंग्रिस के प्रत्याशी ग्यान सिंग सांसद के घर के बाहर प्रदर्शन करने पहुंचे उन्होंने आरूप लगाए कि भाशपा प्रत्याशी और सांसद रीती पार्थक गाउं में पैसे और शराब भिजवा रही है कॉंग्रिस कारीकरता और नेता मौके पर पहुंचे और विरोध करना शुरू कर दिया इसके बाद सीधी सांसद रीती पाठक के समर तक भी मौके पर पहुँच गए और उन्होंने आरूप लगाते हुए ये कहा कि कॉंग्रेस पार्टी के कारिकरता और नीता उनसे बत्तिमीजी कर रहे हैं उन्हें मारने का प्रयास कर रहे हैं सीधी सांसद रीती पाठक ने भी अपने ही आवास की सामनी धर्णा करना शुरू कर दिया मामले की गंभीरता को देते हुए मौके पर पुलिस प्रशाशन की टीम मौके पर पहुंच गई प्रशाशन और चुनाव आयोग पर तीखी प्रक्रिया व्यक्त करते हुए आरूप लगाए रखे हैं थाना प्रभारी कोतवाली अभिशेक उपाध्याय ने जानकारी देते हुए बताया कि कॉंग्रेस के विदानसवा सीधी के प्रत्याशी ज्यान सिंग ने आरूप लगाए है इस पर उनसे आविदन ले लिया गया है और अब पूरे मामले की जांच की जा रही है खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी एक और बड़ी खबर के साथ तब तक की लिए नमस्कार और देखते रही दखखबरदान यूज अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें